धनबाद के बजार में बिक्र है नकली किताबों से किताब बनाने वाली कई कमपणी को लगतार हो रहे हैं नुकसान को देखते हुए किताब बनाने वाली कमपणी ने धनबाद के बजार में बिक्र है अकली किताब की सिकायट को लेकर धनबाद SSP से कमपणी के अधिकारी मिले जिसके बाद धनबाद SSP मनोज रतन चोथे ने एक प्रीम गटित कर अधीरापूर बजार में विक रहे कई बड़ी कमपणी के सेकड़ो महंगी किताबों को जब कर धनबाद के सदर ठाना लाएं और कर दो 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 धे एक रहे को जो करना लाद दो एक रहे। कमपनी के लीगल एडवाइजर संजीब कुमार ने बताया कि लगतार नकली किताब से कमपनी को लाखों का नुक्सान हो रहा था और धनबाद में बिक रही किताब की एक कोपी दिली के कमपनी के पास पहुंची थी जिसकी जाच में पता चला कि जो किताबे हीरापूर के अविजीत भू कस्टोर और संजै भू कस्टोर में सालों से बिक रही है वो नकली है साथी कमपनी के एडवाइजर ने बताया कि पहले भी इसके भाई के द्वारा नकली किताबे बेचने के मामले में केस चल रहा है और फिर सिकाट मिली है कि वही किताब विक्रिता ने बताया कि दोनों तीन सालों से पुरानी किताब बेचने का काम कर रहे हैं इन सब की नकली किताबे थी अच्छी खासी मात्रा में हैं और वो सप्लाई देने का कार तक है एस अब दिल्ली के प्रकाशन है तो आपको कई से मालूम चला कि यहां नकली किताब हैं जो इन्फॉमेशन इन्फॉमेशन पहुंची थी एक किताब भी सेंपल की रूप में गई किताब की थी और उन्होंने एक टीम गठिद करने के लिए इस अच्छो महोदे को कहा था तीम गठिद करके आज चापे मारी कर गही तो आपके सामने बहुत सारी नकली किताबे नहीं हो गी है क्योंकि एक किताब की किताब की पांसर पर शेसर रुप यह काफी दिनों से कर तो उसके बाद भी यह उपने का नाम नहीं ले इस कंपनी केस दर्ज कराएगे और निकाव सब नया है तुम को पुलिस को पकड़ के लिए पुलिस सर इसलिए लेके आँ कमपनी वाले हैं सोचे कि ओल्ड किताब है इसलिए पकड़ के किम्पनी वाले हैं किरा पुल अबिजीद भुख अपका नाम अभीजीद भुख अपका नाम अभीजीद भुख तुम्ड़ के नाम